श्री श्रीवाय नमस्तु वियम फ्रेंड्स अभी हम एक लाइव कंसल तंसीब है अभी यहां पे आप देखोंगे देख फाम हाउस के हम यहां पे डिजाइन करवा रहे हैं अभी हम ओपन लेंड की पूरी फिक्वंसी चेक कर रहे हैं कि यहां पे कितनी जीए से कितनी आई आ सबसे पहले हम खड़ें नोर्थ डायरेक्शन की तरफ नोर्थ और इस्ट के बीच में इंशान कोन है वहाँ पे हम खड़े हुए यहां से हम वो करेंगे सीधे जाएंगे पस्यम दिशा की तरफ और नहरुत्यकुन की तरफ वहाँ पे कितनी जीए साती है कितनी आई आरती पूरी आपको लायू पता चलेगी अभी यहाँ आप देखोंगे तो यहाँ पे जीएस का हमने अभी कमांड दे रखा है अभी यहाँ पे यह स्ट्रेट लाइन है अगर कह बड़ी प्रोपर्टी है इस प्रोपर्टी की पूरी फिक्वंसियम यहाँ पे चेक कर लें के फ्रेंळ यहां पर दिख रही है कि फिंद यहांड हो रही है कि यहां पर यहां कि सिक लाइन है है अला दिख कि अब इसका में कुरा उनोपरलिश सबुखन करना पड़े है क benefici अब यहां नह्म सबस के की तरफ है हमने बहुत लंबा सफर से किया है यहां पर तो वापर जो जियोपेसिक लाइन है उसकी सिक्वंसी यहां पर बहुत यानि कॉंटिटी बहुत कम आ रही है जिस से यह प्रोपटीज भी 100% पॉजिटिव की निगा कि यहां पर हमें पॉइंट प्राप्त हो रहा है इसका भी हमें जियोपेसिक के रोड के माधिन दुआ रहा है इसको भी हमें नुटिलाइजेशन करना पड़ेगा अब यहां से हम आगे की और तरफ जा रहे हैं वहां पे भी देखते हैं कि कुछ और कुछ उना प्राप्त होता है कर दोड़ी में। यहां पर जो भी हम डिजाइन करने वाले एक फार्माउस कर रहे हैं और बुड़ा बहुत यहां पर फार्मेंग का भी प्रोजेक्ट है अब साथ में रहे ना प्रेंड्स अमने एक बहुत लंबा वोगाउस कर रहे हैं लिए यहां पर आप देख रहे हों कि तो हम इस छोड़ पर है और यहां से हम वो छोड़ से आ रहा है यहां पर हमें दो ही जियोपेथिक लाइन मिली है अब यहां पर हम आयार देखेंगे कि यहां आयर की कि अपनी लाइन हमें फेस होती है अब हम इस प्रोपर्टी की पूरी आयार लाइन को स्कैन कर रहे हैं अब मुरे सात रहें अगर आप उपर की तरफ देखेंगे तो यहां पर हाई टेंशन लाइन जा रही है और यहां पर हमें इंफ्रारेड का एक पॉइंट मिला है यानि जो कहते हैं ने कि फ्लोट के अंदर हाई टेंशन लाइन के नीचे गर नहीं बनाना चाहिए तो यह चीज हमें यहां का फिर गचाए झाय बनाना चाहिए पारेव लाइन लाइन राइना गवान नहीं दो यहीं है रही है तो यहां वादो इंखेंगे यहां पुरार चुराफे में पॉड़ता है रही है झाल झाल यह कवें यहां पर फिक्वंसी प्राफ्त हो रही है इंफ्रारेड की अब यहां से हम आगे वोक करेंगे बाई चांस और कोई हमें पॉइंट यहां पर स्कैन हो जाए पूरा यह पूरा यह प्रिमेशी से प्रो टैल्स का पूरा स्कैनिंग कर गया आपको दुरा दिखा रहे हूं रहे हो दो गया आपको यहां तो तो अज़ कर दो आपको ठापको खो नहां ब्सुरा जब भनापको प्रोगज कर दोग्साफ्टीज वहां मैं तो प्राफ्त है यहां पर पूरा फिनिश हो रहा है यहां पर प्रेंट्स यह आप देखरम करके चारो दरफ खुली जगह है वास्तु को जो परकुरूती हमें नेचर देती है कि वास्तु दोष कोई ऐसी बड़ी चीज नहीं है अगर उस दोष को हम फोलो करते हैं मिन्स वास्तु के नियमों को अगर हम हमारा घर बनाते हैं वास्तूं के हिसाब से तो जो एनर्जी है ना वह नेचरमेड एनरजी है वह हमेशाद रहेइगी वह हुगहां नहीं सकेंगे अब यहां की प्रखती के जो एनर्जीज है वह हम देख रहे ने कि वह कितने 100% है अगर यह पोजिटिविटी हंड्रेट परसंट है तो हम यहां पर हमारा कंश्ट्रक्शन करवा सकते हैं या कोई भी प्रोजेक्ट हम यहां पर कर सकते हैं कि अगर देखिए यहां पर हमारा स्केनिंग हो चुका है और यहां पर डिजिट निकल के आ गई है यह पर सकते हो इसी तरह हम और दो एनर्जी देखेंगे जिसको कहते हैं आई यार पॉइंट डेड एनर्जी नजर दोस्ट यहां सब कुछ हम आपको लाइव दिखाएंगे यहां पर हम आई यार का एक पॉइंट ढूंड रहे है के नहीं री चेकिंग में ले रहे हैं अब यह हमारा स्कैनिंग हो रहा है सेकंड बद्ने पर यह स्कैनिंग कम्प्लेट यानि 100 परसंट वह एक नेगिटिवीटी एनर्जी यहां पर अब यहां पर हम देखेंगे बूत प्रित बादा बंदन दोश हो चुका है बूत प्रित बादा हो चुकी है कोई भी प्रकर की नेगिटिवीटी यहां पर है के नहीं जो मानव जीवन के लिए थोड़ी खानी कारक होती है अगर यहां पर होगी तो रेड हो जाएगा निदों माइनोर लिख के आ जाएगा जरा पढ़ लेना क्या है लिए और ओनर के लिए अच्छी बात है ऐसी कोई भी नेगिटिवीटी यहां पे अवेले बल नहीं है याँ यहां पर हम कोई भी प्रोजेट को सरुवात कर सकते हैं अब है डेड एनरजी यहां इतनी बड़ा खेत है इतनी बड़ी जगा है तो यहां पर कुछभी मुरूत कवस्ता में कोई भी पश्यू पंकी पड़े होंगे तो उससे मिनने वाली एनरजी या कोई ऐसी खराब चीज पड़ी होगी तो भी यहां पर अमें पता चाहिए तो देखिये फ्रेंड्स यहां पर यह थोड़ा शोव कर रहा है क्या लिखके आ रहा है यह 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 तो इतनी बड़ी जगा पर होने वाला यह इससे बहुत टेंशन वाली बात नहीं अब सबसे बात है कि नजर दोस्त ओनर खुद जब यह जगा लेता है तो उससे इतना प्रभावित हो जाता है और वो खुद की नजर लगा ब तो फ्रेंड्स यहाँ पर अभी तक कोई असी नेगिटिविटी की नजर दोस्त का कोई भी ऐसा हमें एनर्जी प्राप्त नहीं होई तो हम क्लाइन्ट को कह सकते कि आपका फ्यूचर पॉइंट फ्यूचर में कोई भी प्रोजेक्ट हो तो यहाँ आप उसकी शुप के अंदर क्या इफेक्ट आता है कि देखे फ्रेंड्स यहाँ पर हमने ग्रीड एक्टिवेट कर दी यह भी स्कैनर के अंदर नोर्थ इस साउथ वेस्ट अब हम आठ जोन की फिक्वंसी लेंगे हम नोर्थ को सबसे पहले कमांड दे रहे हैं कि यहां की नोर्थ डिरेक्शन अब उसी तरह हम नोर्थ इस्ट की तरफ जा रहे हैं कि नोर्थ इस्ट में हमें क्या प्रव्लम्स आ रही है तो फ्रेंड्स नोर्थ इस्ट भी यहां पर स्कैनर की मूवमेंट से पता चल रहा है कि 100% पोजेटिव हैं अब हमारा नेक्ष जोन है इस्ट जोन के इस्ट के अ प्रव्लम्स है तो फ्रेंड्स यहां पर इस्ट में आप देखेंगे तो स्कैनर की जो सिक्वंस से थोड़ी कम आ रही है यानि कुछ ना कुछ इस्ट की तरफ से आने वाली नेकिटिविटी है जो हमें यहां पर सौल करने पड़ी है अब वो नेकिटिविटी कितने परसंट नेकिटिविटी है यानि इसको 20 गिनेंगे तो 80 परसंट नेकिटिविटी इस्ट डायरेक्शन है तो उसको हमें कुछ ना कुछ लाज करना पड़ेगा हमारे एलिमेंट रूड के मात्यम अब साउथ इस्ट तो फ्रेंट साउथ इस्ट यहां पर 100 परसंट आ रहा ह है यह भी हमारे लिए बहुत ही पोजिटिव है अब है साउथ यहां पर थुड़ा विक आ रहा है रिजन के इसके पीछे एक नहर जा रही है जिससे यहां से थुड़ा नेकिटिविटी आ रही है साउथ आपको दिखा देंगे तो यह साइड हो रहा है तो फ्रेंट सब आगे हम बढ़ रहे हैं साउथ वेस्ट वह भी हंड्रेट परसंट आ रहा है वेस्ट में भी थोड़ी प्रोब्लेम आ रही है अब आ रहा है नोर्थ वेस्ट यहां पर एकडम एक्डम आ रहा है तो यह पूरी रिपोर्ट यहां के हमने अनलिसिस की है और स्कैनर डिजिटल और स्कैनर के माधियम के द्वारा अब हम इसको सम्मिट कर रहे हैं इसको व्यू करेंगे तो यहां पर पूरी रिपोर्ट जनरेट हो गई तो आप यह देखेंगे हमारे जोन बार है वो जोन बार के अंदर कौनसी कौनसी नेगेटिविटिए जैसे साउथ हो गई साउथ वेस्ट हो गया इस्ट हो गया इस्ट बहुत ज्यादा नेगेटिव ह यह इसके पूरी रिपोर्ट यहां रेडी हो चुके जो क्लाइंट के पास वाट्स आप नमर पर पहुंच जाएगी इसके थैंक यू फ्रेंड्स घर हरमादे हो घर हरमादे हो